रात हो गई है, हर तरफ अंधेरा है। सलमान रास्ते से गुजर रहा होता है कि सामने एक ब्रिज नज़र आता है। ब्रिज क्रॉस करने के लिए वहाँ एक कीड़ा, एक चींटी और एक टॉर्टोइज खड़े होते हैं। बिना टॉर्च के कोई भी ब्रिज क्रॉस नहीं कर सकता। एक बार में सिर्फ दो लोग ही ब्रिज क्रॉस कर सकते हैं। सलमान को ब्रिज क्रॉस करने में सिर्फ एक मिनट लगेगा, कीड़े को ब्रिज क्रॉस करने में दो मिनट लगेंगे, चींटी को ब्रिज क्रॉस करने में चार मिनट लगेंगे और टॉर्टोइज को आठ मिनट लगेंगे। तो क्या आप बडीज बता सकते हैं कि चारों ब्रिज क्रॉस कैसे करेंगे? इनके पास बस पंद्रह मिनट हैं। बिना टॉर्च के कोई भी ब्रिज क्रॉस नहीं कर सकता। मतलब अगर दो लोग जाते हैं तो एक को टॉर्च लेकर वापस आना पड़ेगा। अगर आपको वक्त चाहिए तो वीडियो को पॉज करें और आपका आंसर कमेंट में लिखिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सबसे पहले सलमान और कीड़ा टॉर्च लेकर जाएंगे तो इन्हें दो मिनट लग जाएंगे। फिर सलमान टॉर्च लेकर वापस आएगा तो उसे एक मिनट लगेगा, तो टोटल हो गए तीन मिनट। चींटी और टॉर्टोइज साथ में जाएंगे तो ब्रिज क्रॉस करने में आठ मिनट लगेंगे, तो टोटल हो गए ग्यारह मिनट। फिर कीड़ा टॉर्च लेकर वापस आएगा, उसे लगेंगे दो मिनट, तो टोटल हो गए तेरह मिनट। फिर सलमान और कीड़ा वापस ब्रिज क्रॉस करेंगे तो लगेंगे दो मिनट, तो टोटल हो गए पंद्रह मिनट। तो बड़ी समझदारी से चारों ने ब्रिज क्रॉस कर लिया। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देखें और बताएं कि ये पाकिस्तान की कौन सी सिटी है। आपका आंसर कमेंट में लिखिए। और इसका सही जवाब है साहिवाल। ये सा, ये ही और ये वॉल, इन सबको मिलाया बन गया साहिवाल। चलिए अगली पहेली देखते हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा खाई जाने वाली सब्जी कौन सी है? आपका आंसर कमेंट में लिखिए। और इसका सही जवाब है आलू। चलिए अगली पहेली देखते हैं। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे जितना भी खींचो वो इतनी ही छोटी होती जाती है? आपका आंसर कमेंट में लिखिए। और इसका सही जवाब है सिगरेट। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताइए कि इसमें कितने स्क्वायर्स हैं। आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। इस पिक्चर में नौ स्क्वायर्स हैं।
चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देखें और बताएं इसमें कौन सा लेटर अलग है। और इसका सही जवाब है सी। चलिए अगली पहेली देखते हैं। अब इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं इसमें कौन सा लेटर अलग है। और इसका सही जवाब है वी। चलिए अगली पहेली देखते हैं। दो सिटी हैं और दोनों एक ब्रिज से कनेक्टेड हैं। ब्रिज के एक साइड एक लड़का खड़ा है और लड़के के सिटी की चॉकलेट्स बहुत टेस्टी हैं और ये ब्रिज के दूसरे साइड पर एक लड़की खड़ी है। ब्रिज पर से एक बार में एक लड़का और एक चॉकलेट बॉक्स ही जा सकता है, पर लड़के को लड़की के लिए दो चॉकलेट बॉक्स लेकर जाने हैं। लड़की ब्रिज क्रॉस नहीं कर सकती क्योंकि वो डरती है। तो आप बताएं कि लड़का लड़की के लिए दो चॉकलेट बॉक्स कैसे लेकर जाएगा। वक्त चाहिए तो वीडियो को पॉज करें और आपका आंसर कमेंट में कीजिए। सिंपल है, लड़का चॉकलेट बॉक्स के साथ जगलिंग करेगा, जिससे हमेशा एक चॉकलेट बॉक्स एयर में रहेगा और दूसरा उसके हाथ में। चलिए अगली पहेली देखते हैं। जुबैर एक आइलैंड में फंस जाता है। वहाँ आग लग जाती है। हवा बहुत तेज थी और लेफ्ट की तरफ से चल रही थी और तेज हवा की वजह से आग भी बड़ी तेजी से बढ़ रही थी। आग इतनी तेज थी कि पानी से बुझाना जुबैर के लिए इम्पॉसिबल था और पानी में बहुत सारे शार्क थे, तो जुबैर पानी में भी नहीं कूद सकता था। शार्क फिश इंसान हो या जानवर, दोनों को कच्चा चबा जाती है। तो जुबैर क्या करेगा, आग से कैसे बचेगा? क्या आप बडीज बता सकते हैं? आपको वक्त चाहिए तो वीडियो को पॉज कीजिए और आपका आंसर कमेंट में लिखिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। जुबैर सबसे पहले ट्री से एक लकड़ी तोड़ेगा और उसमें आग लगाएगा और फिर आइलैंड के दूसरी तरफ जाकर छोटी सी आग लगा देगा और फिर इसको बुझा देगा। ऐसा करके वो दूसरी तरफ अपने लिए थोड़ी सी जगह बना लेगा और वहां जाके खड़ा हो जाएगा। कभी भी जले हुए पे आग नहीं लगती। तो जब वहां तक आग पहुंची तो आग आगे नहीं बढ़ी और इस तरह से जुबैर बड़ी समझदारी से बच निकला। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। ऐसी और पहेलियों को देखने के लिए हमारे चैनल genius buddies को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.